नमस्कार क्या पचल चीबी उत्तर प्रदेश देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ पूछा कोरोना के कम होते प्रकोप के बीच यूपी से एक राहत देने वाली खबर सामने आई है सियम योगे आदितनात के नित्वत में सूबे में अब तक 12 करोड से अधिक लोगों को वैक्सिन लगाया जा चुका है तो वही 9.32 करोड लोगों को कोरोना की सिंगल और 2.68 लोगों को कोरोना की वैक्सिन की दोनों डोस लग गई है देखे इस पे हमारे रिपोर्ट यूपी में कोरोना की दूसरी लहर अब पूरी तौर पर नियंत्रन में है सूबे में तेजी से हो रहे वैक्सिनेशन और टेस्टिंग का नतीजा है कि प्रदेश के 42 जिलों में आज एक भी आक्टिव केस दर्श नहीं किया गया वहीं 17 जिलों में एक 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 आक्टिव केस ही बचे हुए है प्रदेश ने अब तक 8 करोड 15 लाग से अधिक टेस्ट किये है वहीं 12 करोड से जादा लोगों का टीका करन किया गया जिसमें 9 करोड 32 लाग को पहली डोस और 2 करोड 68 लाग को दूसरी डोस दी जा चुकी है हलाकि सूबे ने कम समय में सबसे जादा 12 करोड वैक्सिनेशन के टार्गेट को हासिल कर सबसे जादा वैक्सिनेशन करने वाला पहला राज बन कर एक बर फिर से दूसरे प्रदेशों के समक्ष नजीर पेश की है यूपी में कोविट वैक्सिनेशन के लिए योगि 17.53 फीज़ी से जादा लोग पूरी तरह कोविट वैक्सिनेशन कवर ले चुके है वही 62.67 फीज़ी से लोगों ने कम से कम एक डोज लगवाली है इस दौरान पूरे प्रदेश में कोरोना संक्रमन की दूसरी लहर अब पूरी तौर पर कंट्रोल में है हलाकि आक्टिव कोविट केस की संख्या यूपी में 123 रह गई है जबकि 1,49,654 सेंपल की टेस्टिंग में 5 जिलों में कुल 9 ने संक्रमित मरीज मिले इस बीच 4 लोगों को डिस्चार्ज किया गया फिलाल अब तक 16,87,000 प्रदेश वासी कोरोना संक्रमन को मात दे चुके हैं ट्रपल टी, वैक्सिनेशन, कोरोना कर्फ्यू समेत दूसरे फैसलों के कारण आज प्रदेश की हाला दूसरे प्रदेशों से काफी बहतर है जिसका परिणाम ये है कि पॉस्टिविटी रेट 0.01 फीज़त हो गया वहीं प्रदेश का रेकबरी रेट 9.8.7 प्रतीशत दर्श किया गया कम होती संक्रमन के मावजूत प्रदेश में लगतार तेजी से टेस्टिंग हो रही है राज प्रभावी प्रोटोगॉल के साथ कोरोना की प्लांट क्रियासील हो चुके है सुबे की मुख्या योगी भी राज सरकार की ट्रेस, टेस्ट एंड ट्रीट नीती की तारीफ कर चुके है सरकार की और से भी लगतार ये कहा गया कि कोविट संक्रमन को नियंतरत करने में उप्योगी सिब्ध हुई है कोविट 19 से बचाओ और उपचार की विवस्थाओं को प्रभावी बनाये रखने के निर्देश दिये गए लगबग 22 करोड की आबाधी वाले देश के सबसे बड़े सुबे को सियम योगी ने जिस तरह से कोरोना की दोनों लहरों से समाला है वो वाकई राहत देने वाला है जयादतर प्रदेशों की हालात खराब हो गई कोरोना की इस दौर में वहीं सियम योगी ने ना सर्फ कोरोना से प्रदेश को समाला वहीं वैक्सिनेशन में भी सबी प्रदेशों को पचाड दिया कोरोना की दूसरी लहर पर सुबे की सियम योगी खुद बारीकी से नजर रखे हुए थे कोरोना से किस तरह लोगों का बचाव किया जाए और प्रदेश के सभी लोगों को वैक्सिन लगाई जाए इस पूरी रननीती को सियम योगी ने ही समहाल रखा था इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं Capital TV उत्तर प्रदेश नमस्कार